This is professor MH और आज के इस वीडियो में we will discuss banking company का जो हम लोग ने फाइनल फाइनल अकाउंट बनाने का वीडियो लेक्चर स्टार्ट किया है, जिसमें हम लोग ने फर्स्ट लेक्चर में देखा था बैलेंस शीट का फॉर्मेट कैसा होता है, फिर हम लोग ने देखा था पीएनएल का फॉर्मेट कैसा होता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग ने देखा था बैलेंस शीट में कुछ अराउंड ट्वेल्व शेड्यूल होते हैं और पीएनएल में अंदर चार शेड्यूल होते हैं। तो उसको कैसे याद रखना है, लॉजिक क्या था, वो हम लोग ने प्रीवियस वीडियो में देख चुके थे। Video number one, video number two, link description में दे दिया है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं कि बैलेंस शीट को, बैंकिंग कंपनी के बैलेंस शीट को कैसे याद रखना है और पीएनएल बैंकिंग कंपनी के पीएनएल को कैसे याद रखना है, वो उस वीडियो में बताया गया है। अब हम लोग ने स्टार्ट किया है पीएनएल। सबसे पहले हम लोग पीएनएल करेंगे। पीएनएल के शेड्यूल सिर्फ चार है, तो इस चार शेड्यूल में क्या-क्या आएगा, क्योंकि जब आप फाइनल अकाउंट बनाते हो तो आपको कन्फ्यूजन होता है कि कौन से शेड्यूल में क्या जाने वाला है, ठीक है। तो हम लोग को ये समझना ज़रूरी है कि हर एक शेड्यूल में जो पीएनएल का पीएनएल बनेगा और जिसके अंदर चार शेड्यूल है, उस एक एक शेड्यूल में क्या-क्या जाएगा, that we have to remember. अब वो उसका लॉजिक क्या है वो हम लोग इस वीडियो के थ्रू समझेंगे। तो सबसे पहला प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर चार शेड्यूल है। पहला शेड्यूल जो है वो है इंटरेस्ट अर्न्ड, जो कमाया। दूसरा है अदर इनकम, क्योंकि बैंक की सिर्फ दो ही इनकम होती है, एक इंटरेस्ट इनकम होती है, एक अदर इनकम। अब अदर इनकम में बहुत सारी इनकम होती है, तो कौन-कौन सी इनकम होती है that we will see. फिर है शेड्यूल 15 इंटरेस्ट एक्सपेंडेड। एक्सपेंडेड का मतलब होता है जैसे ये अर्न्ड है तो ये स्पेंड हो गया, अपोजिट है, ये कमाया, अर्न मतलब कमाया, एक्सपेंड मतलब स्पेंड किया। तो क-, बैंक ने कितना इंटरेस्ट कमाया और कितना इंटरेस्ट पे किया, तो कौन सी चीज़ों पे इंटरेस्ट पे करेगी बैंक और कौन सी चीज़ों पे इंटरेस्ट अर्न करेगी, उसी को हम लोग को समझना है। क्योंकि जब आप फाइनल अकाउंट बनाएंगे, ट्रायल बैलेंस दिया होगा, तो trial balance in the form of, uh, सब बैलेंसेस दिया होगा, तो इंटरेस्ट ऑन लोन दिया होगा। अब वो interest on loan debit credit के हिसाब से नहीं दिया होगा, ऐसे सिंपल दिया होगा। तो आपको जज करना है कि वो इंटरेस्ट अर्न्ड है कि इंटरेस्ट एक्सपेंडेड है, ठीक है। और लास्ट शेड्यूल है ऑपरेटिंग एक्सपेंस। इसमें सिर्फ और सिर्फ याद रखना है जितने भी आपके ऑफिस से रिलेटेड है, मोस्टली ऑफिस से रिलेटेड जितने भी खर्चे वो सब आएंगे, ओके। तो ये याद रखना है आपको। तो let's start with the one by one. The first one, first one क्या है आपका, इंटरेस्ट अर्न। तो शेड्यूल नंबर 13 इंटरेस्ट अर्न पे जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ने देखो यहाँ पे लिखा है, फिर हम लोग लिखते हैं कुछ इन्फॉर्मेशन इस तरीके से होती है, लेकिन आप जब प्रैक्टिकल करेंगे, बैंकिंग का किसी का ऑडिट करेंगे, तो आपको इस तरीके का इन्फॉर्मेशन चाहिए। लेकिन आप अगर कोई एग्ज़ाम दे रहे हो, MCOM दे रहे हो या कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, तो उसमें करंट ईयर प्रीवियस ईयर का बहुत मुश्किल से देगा। तो यहाँ पे रुपीज़ रुपीज़ का साइन डालना है, ठीक है। अब ये इंटरेस्ट अर्न क्या है, देखो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिख दिया है जो इंटरेस्ट, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ तो आपको समझ में आएगा, जो इंटरेस्ट बैंक कस्टमर से कलेक्ट करती है, याद रखना कस्टमर से जो इंटरेस्ट कलेक्ट करती है उसको इंटरेस्ट अर्न बोलते हैं। अब किस किस पे इंटरेस्ट कलेक्ट करती है बैंक, तो सबसे पहला इसके अंदर जो आता है वो आता है इंटरेस्ट ऑन लोन, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन लोन जिसको बोलते हैं एडवांसेस, इसको ब्लैक में करो। दूसरा आता है bill discount on bill discounted. अब ये बिल डिस्काउंटेड क्या होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज होता है, बिल लेके जाते हैं बैंक और वो डिस्काउंट करता है, मतलब सौ रुपये का बिल लेके गए तो आपको वो एटी रुपीज़ ही देगा, तो ट्वेंटी रुपीज़ वो क्या रख लिया, अपने पास डिस्काउंट रख लिया, तो it is in the form of interest only, ठीक है। एक ये पार्ट होता है। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, कहीं इन्वेस्टमेंट करके रखा है तो उसके ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा। और तीसरा जो पार्ट होता है वो होता है interest on balance with RBI और अदर बैंक। ये तीन टाइप का जो मेन आपका इंटरेस्ट है वो है, एक तो एडवांस जो कस्टमर को दिया जाता है in the form of cash credit जो भी है, मतलब जो भी बैंक वाले ने कस्टमर को दिया उसके ऊपर इंटरेस्ट कमाया, तो एडवांस हो गया, डिस्काउंट हो गया, इन्वेस्टमेंट कहीं किया वहाँ से इनकम आ रही है, या आरबीआई के पास बैलेंस रखा वहाँ, या इनके अलावा ये तीन को छोड़ के कुछ और इंटरेस्ट मिल रहा है तो उसको अदर्स में डालने का। तो इन टोटल इंटरेस्ट जो है बैंक जो कमाती है वो चार तरीके से कमाती है। एक एडवांस पे कमाती है, दूसरा बिल डिस्काउंट करके कमाती है, इन्वेस्टमेंट पे कमाती है, और आरबीआई के और अदर बैंक के साथ जो डिपॉजिट रखा है उसमें कमाती है, या इन तीनों को छोड़ के अगर कुछ और प्रोसीजर और कोई चीज़ है जहाँ से उसको इंटरेस्ट मिलता है तो वो अदर में चला जाएगा। आई बात समझ में? यस और नो? तो ये हो गया आपका इंटरेस्ट अर्न। ये याद रखना कस्टमर से कलेक्ट किया जाता है। ये जब आप अभी मैं फाइनल अकाउंट करवाऊंगा पीएनएल कैसे बनाते हैं तो उसमें आपको ये हेल्प होगा, ठीक है। तो आपको सिर्फ ये याद रखना है, ये जो एडवांस होता है ना, एडवांस ज़्यादातर ये होता है बिल डिस्काउंटेड क्लियर कर देगा, इन्वेस्टमेंट भी, आरबीआई भी। ये एडवांस में क्या क्या आता है पता है? लोन हो गया, loan given to customer, cash credit, overdraft, और भी कोई फैसिलिटी है जिससे इंटरेस्ट कंपनी को, बैंक को मिले, वो सब एडवांस में आ जाएगा, ठीक है। ये सब आपका पहला पार्ट हो गया। अब दूसरा पार्ट क्या है? Schedule number four. Schedule number four क्या था? इन अदर इनकम। तो इंटरेस्ट को छोड़ के और कौन सी इनकम होगी? तो बहुत सारी इनकम होती है। कौन सी है? तो छः सात इनकम दी गई है, इसको मैं एक साथ लिख लेता हूँ। देखो यहाँ पे अदर इनकम, अदर इनकम, तो अदर इनकम में ये सात आइटम है अदर इनकम में। तो कौन कौन सी इनकम है? तो कभी-कभी बैंक वाला कोई कमीशन पे काम करता है, ब्रोकरेज पे काम करता है, तो कमीशन ब्रोकरेज मिलेगा। फिर इन्वेस्टमेंट को बेचा तो उस पर प्रॉफिट होता है, लॉस होता है तो माइनस करके लेने का, नेट अमाउंट लेने का। फिर कभी-कभी इन्वेस्टमेंट को रीवैल्यू करते तो उस पर प्रॉफिट होता है। कोई लैंड बिल्डिंग या कोई एसेट उसके पास है उसको बेचा तो उस पर प्रॉफिट मिलेगा। एक्सचेंज ट्रांजैक्शन है, बाहर के फॉरेन एक्सचेंज में डील करती है, उसके ऊपर अगर उसको प्रॉफिट मिला तो। By way of dividend bank वाला कोई और कंपनी में भी इन्वेस्ट करके रखता है तो डिविडेंड मिलता है। और इनके अलावा और कोई इनकम होगी जो कमीशन, प्रॉफिट और डिविडेंड को छोड़ के वो मिसलेनियस इनकम में चली जाएगी। आई बात समझ में? तो ये अदर इनकम है। मेन इनकम बैंक की क्या होती है? इंटरेस्ट है। वो कस्टमर से कमाती है, डिस्काउंट करके कमाती है, इन्वेस्टमेंट करके कमाती है और आरबीआई या अदर बैंक में अपना बैलेंस रखती है, वहाँ से कमाती है। अदर इनकम में ये सब इसके जो एक्स्ट्रा काम होते हैं, एक्स्ट्रा काम में जो भी कमीशन का काम किया, इन्वेस्टमेंट को बेचा खरीदा, लैंड एंड बिल्डिंग को बेचा खरीदा, फिर एक्सचेंज ट्रांजैक्शन डिविडेंड के फॉर्म में, ये इसकी अदर इनकम आएगी। ठीक है, तो ये दो मेन इनकम होती है बैंक की। अब उसी तरीके से इंटरेस्ट एक्सपेंडेड आता है, इसको मैंने यहाँ पे लिखा है, ध्यान से देखो, जो बैंक कस्टमर को पे करती है, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड। ये, ये वाला क्या था? ये कलेक्ट करती है। कलेक्ट मतलब कस्टमर बैंक को पे करता है ये इंटरेस्ट, क्योंकि अगर बैंक ने कस्टमर को लोन दिया तो लोन पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। आई बात समझ में? अब इंटरेस्ट एक्सपेंडेड में क्या होता है, जो बैंक कस्टमर को पे करती है। अब कस्टमर को कब पे करती है? जब कस्टमर ने उसके पास अपना कोई डिपॉजिट रखा होगा। समझ में आया? कोई डिपॉजिट रखा होगा जब भी तो पे करेगी ना। इसीलिए इंटरेस्ट एक्सपेंडेड में पहला आता है इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स। तो पहला अगर आप देखेंगे तो पहला आपका यहाँ पे दिया है इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट। दूसरा कौन कौन सा इंटरेस्ट है? तो जैसे आरबीआई और अदर बैंक से वो कलेक्ट करती है, उसी तरीके से आरबीआई और अदर बैंक को पे भी कर सकती है। कि कैसे? समझो एचडीएफसी बैंक ने आरबीआई के पास बैलेंस रखा, हो सकता है आरबीआई वाला आपके पास बैलेंस रख दे, आ, आ रही है बात समझ में? वाइस वर्सा हो सकता है। तो interest paid to RBI and other banks, ठीक है। इसके अलावा और कोई इंटरेस्ट होगा तो उसको हम लोग अदर्स में डाल सकते हैं। तो थर्ड वाला जो होगा आपका वो अदर्स में आ जाएगा, ठीक है। तो मेन जो इंटरेस्ट बैंक पे करती है वो डिपॉजिट पे पे करती है। अब डिपॉजिट बहुत टाइप का होता है, सेविंग डिपॉजिट होता है, एफडी होता है, रेकरिंग होता है, बहुत सारा होता है जो कस्टमर को दिया जाता है, कस्टमर देता है, कस्टमर बैंक को देता है और बैंक उसके ऊपर इंटरेस्ट पे करती है, ठीक है। तो ये याद रखना, आपको एग्जाम में ऐसे ही देगा interest on deposit, interest on loan, तो आपको जज करना है। जब प्रैक्टिकल करेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
इसका टोटल कर लेंगे। और नेक्स्ट आपका आ जाता है ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। ऑपरेटिंग एक्सपेंस में आपको कुछ याद नहीं रखना है, सिर्फ याद रखना ऑफिस से रिलेटेड। उसी का यहाँ पे सात आठ नाम दिया गया है, देख लेते हैं। तो सबसे पहला ऑफिस में कौन काम करता है? स्टाफ काम करता है, तो उसकी सैलरी सब आ जाएगी। ऑफिस सब खरीदते नहीं है, भाड़े पे लेते हैं, तो उसका रेंट हो गया। ऑफिस में प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी लगता है। फिर बैंक वाला कभी एडवर्टाइज पब्लिसिटी करता है, कभी-कभी बैंक रेंट पे नहीं, खुद का ऑफिस रहता है तो उसके ऊपर डेप्रिसिएशन। और भी कोई एसेट होते हैं जैसे कंप्यूटर्स हो गए, उसके ऊपर आपका डेप्रिसिएशन लगता है। डायरेक्टर का फीस हो गया, अलाउंस हो गया, ऑडिटर का fees, law charges, postal, repair, insurance, ये सब। और लास्ट वन जो आता है अदर एक्सपेंडिचर। तो ये कुछ ग्यारह नाम है आपको याद रखने। तो इस ग्यारह नाम को कैसे याद रखने का? ऑपरेटिंग एक्सपेंस किससे रिलेटेड होता है? ऑफिस से। तो ऑफिस में कौन काम करता है? एम्प्लॉय। एम्प्लॉय की स्टाफ सैलरी। अब ऑफिस जो होता है वो भाड़े पे अज्यूम करने का, भाड़े पे तो रेंट पे किया, भाड़े पे नहीं है तो उसके ऊपर डेप्रिसिएशन मिला। आ रही है बात समझ में? अब ऑफिस में काम करेंगे तो प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी तो होगा ही। फिर बैंक को अपना नाम का पब्लिसिटी करना पड़ता है, तभी तो कस्टमर आपके पास आता है। बैंक को ऑडिट करना पड़ता है तो ऑडिटर का फीस देना पड़ता है, लॉ चार्जेस, क्योंकि बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने पड़ते हैं। फिर टेलीफोन्स के charges, repair and maintenance, insurance, ये सब खर्चे आते हैं। और कोई खर्चा जो इसमें नहीं आता है उसको अदर्स में दिखाने का। आई बात समझ में? ये नाम से हट के कोई नाम आया उसको अदर्स में दिखाने का। तो ये छोटा सा वीडियो में मैंने बनाया है, चार ही शेड्यूल होते हैं और भी बहुत सारे आइटम आते हैं पीएनएल में। अगर आपने पीएनएल का फॉर्मेट देखा होगा या आपने, अ, मेरा वीडियो देखा होगा तो इसमें देखो ये इंटरेस्ट अर्न और अदर इनकम ये हो गया, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड और ऑपरेटिंग एक्सपेंस ये हो गया। फिर प्रोविजन फॉर कंटिजेंसी ये दिया है तो करने का, नहीं तो नहीं। फिर ये नेट प्रॉफिट आ जाएगा प्लस माइनस, ये जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा, इसको हटा देते। फिर उसमें से आप ट्रांसफ़र करते हैं अप्रोप्रिएशन में। आई बात समझ में? तो ये वाला आप गो थ्रू कर लो। पहला वीडियो जो था वो बैलेंस शीट का फॉर्मेट एक्सप्लेन किया था, दूसरा जो वीडियो था उसमें पीएनएल का फॉर्मेट एक्सप्लेन किया था, तीसरा जो वीडियो है इसमें हम लोग ने शेड्यूल स्टार्ट किया है। अब आने वाले वीडियो में हम लोग इसी के बेस पे एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखेंगे तो पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको छोटा करके अगर देख सकते हैं तो देखो ये पूरा आपको एक स्क्रीन पे दिख सकता है। ठीक है, तो जस्ट गो थ्रू it, कुछ डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe.